Hello friends, welcome to SafaltaMantra. दोस्तों, बीएड 2020 प्रवेश परीक्षा की आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी और आपको उसी सीरीज में आगे बढ़ाते हुए हमने आपको लास्ट क्लास में पिछले वर्ष यानी कि जो 2019 में प्रवेश परीक्षा का पेपर हुआ था वही पेपर सॉल्व करा रहे थे। तो कल हमने आपका उसमें जो मेन पोर्शन था जीएस का 50 क्वेश्चंस वो कवर कराए थे। आज उसमें आगे बढ़ेंगे हिंदी के पोर्शन की ओर। तो हिंदी के जो क्वेश्चंस बनेंगे उनको आगे देखेंगे। 9 अगस्त को आपका पेपर होने वाला है, अंतिम समय है। इन क्वेश्चंस को एक बार एग्जाम से पहले जरूर देखिएगा, समझिएगा और देखिए कितने क्वेश्चन आप लोग सही कर पाते हैं। 50 क्वेश्चन है तो सीधे आपको क्वेश्चन बताएंगे, उसका आंसर बताएंगे, ताकि कम से कम समय में आपके सभी क्वेश्चंस क्लियर होते चलें। अगर आपको एक सरकारी सीट लेनी है, अगर आपको बीएड के लिए सरकारी कॉलेज में एडमिशन लेना है तो ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। स्वयं से हल करते रहिए, देखते रहिए, ऐसा ही पेपर आएगा। और आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। हम लोग आज डिस्कस करेंगे खंड बा। खंड आ में आपका जीएस था, खंड बा की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, क्या लिखा गया है? मुख्यार्थ में बाधा उपस्थित होने पर रूढ़ या प्रयोजन के कारण शब्द की जिस शक्ति के द्वारा मुख्य मुख्यार्थ से संबंध रखने वाले अन्य अर्थ का बोध हो उसे क्या कहते हैं। यानी कि मुख्य अर्थ जो है शब्द का, उसमें अगर कोई बाधा उत्पन्न हो जाती है तो उससे जो शब्द परिवर्तन हो जाता, जो मुख्य अर्थ के संबंध में जो अन्य परिवर्तन हो जाता है उसे हम किस नाम से जानते हैं? तो दोस्तों ये लक्षणा कहलाती है। तीन प्रकार की आपकी होती है शब्द शक्ति, इसमें आपकी अभिधा, लक्षणा और व्यंजना, ये तीन होती हैं। इसको हम लक्षणा के नाम से कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड, पंकज शब्द किस प्रकार का शब्द है? शब्द अलग-अलग प्रकार के होते हैं, उसमें भी आपके उनके अंतर्गत भी विभाजन के आधार पर अलग-अलग प्रकार होते हैं। तो ये आपको बताना है शब्द कितने कौन कौन पंकज शब्द जो दिया गया ये किस प्रकार का शब्द है। तो दोस्तों पंकज शब्द जो है ये आपका सही अर्थ हो जाएगा। पंकज किसको कहते हैं? कमल को कहते हैं। तो यानी कि पंकज को जब हम अलग करेंगे तो ये योग रूढ़ के अंतर्गत आ जाएगा, क्योंकि इससे विशेष अर्थ बन रहा है और जब भी विशेष अर्थ बनता है वे शब्द योग रूढ़ कहलाते हैं, जिनको विभाजित करने पर कोई भी शब्द ना बने, बिल्कुल भी टूट जाए, कोई उसका अर्थ ना हो, वो रूढ़ शब्द कहलाते हैं। यौगिक शब्द वे होते हैं जिनमें दो अलग-अलग शब्द हों और दोनों के अलग-अलग अर्थ निकले उनको विभाजित करने पर, और जब विशेष अर्थ निकलता है विभाजन करने पर तो ये योग रूढ़ के अंतर्गत आते हैं। जितने भी आपको पर्यायवाची मिलेंगे या बहुव्रीहि समास के उदाहरण मिलेंगे वो सभी योग रूढ़ के अंतर्गत होते हैं। अगला क्वेश्चन, वर्ण वृत्त वर्णिक छंद में प्रत्येक गण में कितने अक्षर या वर्ण होते हैं? वर्ण वृत्त के अंतर्गत जो प्रत्येक गण होता है इसमें आपको बताना कुल कितने अक्षर होते हैं। तो वर्णिक छंद के अंतर्गत प्रत्येक गण में कुल मिलाकर के दोस्तों तीन आधार होते हैं, तीन वर्ण होते हैं, तीन अक्षर होते हैं। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और दोस्तों वर्णिक छंद में जो तीन वर्णों का समूह होता है उसे हम गण कहते हैं, याद रखिएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन, चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो दोस्तों चौपाई छंद एक प्रकार का मात्रिक छंद है, आपको पता होगा, और इसमें चार चरण होते हैं। और चार चरण में आपसे पूछा गया प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, तो प्रत्येक चरण में मात्राओं की संख्या सोलह होती है। इसका आपका सही ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, चौपाई छंद की बात कर रहे हैं। अगला 55 नंबर क्वेश्चन है, अनुप्रास अलंकार है। अनुप्रास अलंकार किस प्रकार के अलंकार के अंतर्गत आता है? अलंकार वे होते हैं जो शब्द की शोभा बढ़ाते हैं, आभूषण जिनको हम कहते हैं। और ये शब्दालंकार, अर्थालंकार दो प्रकार का होता है। अनुप्रास अलंकार जो है ये आपका शब्दालंकार के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा दोस्तों। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। यमक, अनुप्रास, श्लेष ये आपके शब्दा में मुख्य रूप से, और रूप, रूपक हो गया, उपमा हो गया, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति ये आपके अर्था के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना वाक्यांश के लिए एक शब्द, 56 नंबर क्वेश्चन, जल्दी से देखते रहिए और समझते रहिए। दिया गया क्वेश्चन, सिर पर धारण करने योग्य क्या होता है? तो दोस्तों सिर पर धारण, धारण करने योग्य को क्या कहा जाता है, किस नाम से जानते हैं? इसका आपका डी नंबर ऑप्शन है सिरोधार्य। सिर पर जो धारण किया जा सके, सिर पर जो धारण किया जा सके उसे सिरोधार्य कहा जाता है। दूसरा, शक्ति का उपासक, इसको किस नाम से जानते हैं? तो दोस्तों शक्ति के उपासक को हम लोग शाक्त कहते हैं, विष्णु के उपासक को वैष्णव कहते हैं, और जो शिव के उपासक होते हैं उनको शैशव कहते हैं, याद रखिएगा। ये, ये तीनों ही महत्वपूर्ण है। अगला 58 नंबर क्वेश्चन, अवधी का संबंध किस भाषा से, किससे संबंधित है? अगला क्वेश्चन, अवधी भाषा जो है पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है। देखिए पूर्वी हिंदी अवध जो है पूर्व उत्तर प्रदेश की ओर आता है, और इधर की भाषा जो होती है पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है। अवधी भी इसी से संबंधित है, तो ये आपका पूर्वी में आती है। और जो ब्रज भाषा वगैरह है आगरा मथुरा की तरफ वाली, आपकी पश्चिमी हिंदी की तरफ आती है, कन्नौज, आगरा, मथुरा, ये सभी। अगला क्वेश्चन है आपका, तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तत्सम शब्द बताना, तत्सम शब्द वे होते हैं जो सीधे सीधे संस्कृत के शब्द हैं और वैसे ही हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं। तो कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? तो इसका आपका सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों धर्म, ए नंबर ऑप्शन जो दिया गया ये तत्सम शब्द दिया गया। बाकी नाच, आंसू, कैंची ये मुख्य रूप से आपके नाच और आंसू जो दिए गए ये आपके तद्भव शब्द हैं, और कैंची जो दिया गया तुर्की भाषा का शब्द है, यानी कि विदेशज शब्द के अंतर्गत आएगा। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी नंबर क्वेश्चन, देखिए जल्दी से, तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तद्भव शब्द आपको बताना, यानी कि जिसमें कोई परिवर्तन कर दिया गया तब वो शब्द हिंदी में प्रयोग किया जाता, तो वो तद्भव शब्द के अंतर्गत आता है, और ऐसा शब्द आपका होता है सी नंबर ऑप्शन खीर। खीर जो है इसे जब हम लोग तत्सम में लिखते हैं तो वो आपका क्षीर कहलाता है, याद रखिएगा क्षीर। और जब हम तद्भव में लिख देते हैं तो खीर कहा जाता है, और मुख्यतः खीर ही प्रयोग किया जाता है। तो ये तद्भव शब्द है जो कि कुछ परिवर्तन के बाद हम प्रयोग करते हैं।
अगला क्वेश्चन, उच्चारण स्थान के आधार पर ता था दा धा व्यंजन है, किस प्रकार के व्यंजन है? उच्चारण स्थान कम से कम दो अंक जरूर आएंगे। अभी आपको जो हमने हिंदी वर्णमाला की हिंदी व्याकरण की क्लासेस पढ़ाई थी उसमें आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से पढ़ाया था। पहला ही हमारा टॉपिक था सुपर टेट की चैप्टर वाइज क्लास के अंतर्गत। तो हमने आपको बताया था ता, ता वर्ग जो होता है वो किसके अंतर्गत आता है, आप लोगों को याद होगा। ता, जब ता बोलते हैं तो जीभ जो है कहाँ पर लगती है, दांत में लगती है, तो यानी कि दंत के अंतर्गत आते हैं। इसका सही ऑप्शन आपका हो जाएगा दोस्तों बी नंबर ऑप्शन, दंत के अंतर्गत आते हैं। और चा वर्ग आपका तालव्य में आता है, टा वर्ग मूर्ध्या में आता है और पा वर्ग ओष्ठ में आता है। बचा हमारा का वर्ग, का वर्ग कंठ से बोला जाता है। उच्चारण स्थान आपको जरूर अच्छे से याद करने होंगे। अगला क्वेश्चन, धोबी का स्त्रीलिंग क्या होगा? धोबी शब्द दिया गया और इसका स्त्रीलिंग शब्द आप सभी को पता होगा, बहुत ईजी है, धोबिन कहा जाता है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हिंदी का पेपर ऐसा कोई ज़्यादा टफ नहीं है, बस आपको समझना है, चूंकि माइनस मार्किंग है इसलिए जिसमें आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो सिर्फ वही आपको ऑप्शन चूज करना है। अगला क्वेश्चन 63 नंबर, निरर्थक शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है? तो दोस्तों निरर्थक शब्द में आपको उपसर्ग बताना है, तो हलंत का विशेष ध्यान रखते हुए आपका आंसर हो जाएगा निर, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, निर प्लस अर्थक, तो निरर्थक बन जाएगा, रा में हलंत जरूर लगेगा। अगला क्वेश्चन, यद्यपि में कौन सी संधि है? तो पहले इसका संधि विच्छेद आप लोग समझिए क्या होता है, यदि प्लस अपि, ये इसका संधि विच्छेद होता है, यदि प्लस अपि, तो शब्द हमारा क्या बन जाता है, यद्यपि शब्द बन जाता है, यानी कि दा और या, आधा दा और या, और जब ये मिलते हैं तो इसका आपका आंसर हो जाता है यण संधि। हमने आपको बहुत बार पढ़ाया था, जब संधि पढ़ाई थी उसमें भी हमने आपसे कहा था कि यण संधि के अंतर्गत आपको या, रा और वा के पहले कोई भी आधा वर्ण मिल जाएगा, तो यहाँ आधा दा मिल रहा है, यदि प्लस अपि यद्यपि, तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा यण संधि, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, गायक शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, गायक शब्द का संधि विच्छेद 65 नंबर क्वेश्चन, और सही आंसर आपका क्या हो जाएगा देखिए जल्दी से। तो गाय आय आ रहा है, यानी कि आय जब आता है तो यानी कि हम क्या करते हैं यहाँ पर अय की मात्रा ले लेते हैं, तो सही आंसर आपका हो जाएगा गय प्लस अक, यानी कि गायक बन जाएगा, ठीक है। और इसमें आपका संधि कौन सी होगी, तो यहाँ पर आपकी अयादि संधि होती है। पवन, गायक और भवन, ये नयन, ये जितने भी आपके एग्जाम्पल हैं, चुनिंदा एग्जाम्पल हैं, सभी अयादि संधि के अंतर्गत आते हैं। और अगर यहाँ पर या आ रहा है तो अ की मात्रा होगी या ए की मात्रा होगी, और अगर या की जगह पर व आ रहा है तो आपकी ओ की मात्रा होगी या औ की मात्रा होगी, ठीक है। इतना याद रखिएगा, आपके क्वेश्चंस बिल्कुल 100% संधि से क्लियर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन, हिंदी में कारकों की संख्या कितनी है? दोस्तों हिंदी की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां पर जाकर आप हमारी हिंदी की वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा, अंतिम समय में आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो 66 नंबर क्वेश्चन, हिंदी में कारकों की संख्या होती है 8।
हमेशा याद रखिएगा, संस्कृत में संख्या घटकर छः हो जाती है, लेकिन हिंदी में आठ होती है। कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन, ये आपके कुल मिलाकर आठ कारक होते हैं हिंदी में। अगला क्वेश्चन, वाक्य को पढ़ते अथवा बोलते समय बहुत थोड़ा रुकने के लिए किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? जो बिल्कुल थोड़ा रुका जाता है वो कौन सा चिन्ह होता है, किस नाम से हम जानते हैं उसको? तो 67 नंबर क्वेश्चन का आपका ए ऑप्शन अल्प विराम किस इसको कहा जाता है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो विकार होता है उसे क्या कहते हैं? यानी कि जो परिवर्तन उत्पन्न होता है जो निकटवर्ती वर्ण वर्णों के मेल से होता है उसे हम क्या कह देते हैं दोस्तों? 68 नंबर क्वेश्चन। और हमने आपको बताया था संधि, इसमें हमने आपको एक चीज बताई थी, हमारा पहला शब्द है, ये दूसरा शब्द है, पहले का अंतिम वर्ण और दूसरे का पहला वर्ण, ये दोनों मिलकर के जब परिवर्तन उत्पन्न करते हैं तो ये संधि के अंतर्गत आता है। जब दो शब्दों में परिवर्तन हो जाता है, दो शब्द मिलते हैं और उनमें कोई विकार उत्पन्न होता तो वो समास कहलाता है। दोनों बिल्कुल अलग-अलग चीजें हैं, आपको समझना है। अगला क्वेश्चन, यशोगान शब्द की रचना हुई है, यानी कि संधि बतानी है। यहाँ पर यशोगान शब्द है, इसमें कौन सी संधि है ये बतानी है आपको। तो दोस्तों यशोगान शब्द में क्या हो जाएगा, यशः प्लस ज्ञान, यानी कि यशः विसर्ग आ रही है तो विसर्ग संधि के अंतर्गत आ जाएगा। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, यशः प्लस गान, तो ये आपका क्या बन जाएगा, यशोगान। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी प्रकार से होता है नमः प्लस कार नमस्कार, और इसमें कोई भी मात्रा नहीं लगती, सा लग जाता है। और अगला सेवेंटी नंबर क्वेश्चन, हिंदी साहित्य के आदिकाल का प्रधान रस कौन सा था? तो दोस्तों आदिकाल में जो प्रधान रस था, हिंदी साहित्य भी देखिए पूछा जा रहा है और साहित्य की पूरी अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां पर आप हमारी हिंदी साहित्य से संबंधित सभी काल की अलग-अलग वीडियोस को देख सकते हैं। तो हिंदी साहित्य में आदिकाल का जो प्रधान रस था वो कौन सा था? तो वो रस था दोस्तों वीर रस। डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। जहां सबसे प्रसिद्ध रचना थी चंद्रवरदाई जी की पृथ्वीराज रासो। रासो वाली जो रचनाएं थी पूर्ण रूप से वीर रस पर आधारित रचनाएं थीं और इसमें सभी राजाओं का पूर्णतः वीर रस पर आधारित वर्णन किया गया था। तो सही आंसर आपका डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, सरकारी पत्र की भाषा कैसी होनी चाहिए? यानी कि जब कोई ऑफिशियल लेटर लिखते हैं, सरकार को, कोई भी अधिकारी को पत्र लिखते हैं, किसी को भी पत्र लिखेंगे तो उसकी भाषा हमेशा ऑफिशियल होती है, फॉर्मल होती है, यानी कि औपचारिक भाषा होती है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, काव्य शास्त्रीय संप्रदायों की संख्या कितनी है? काव्य शास्त्र पर आधारित जो काव्य हैं इनकी संख्या आपको बतानी है, तो इनकी संख्या होती है दोस्तों छह। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। थोड़ा डिस्क्राइब करके बताना पड़ेगा तो अलग से ही आपको बताते रहेंगे, आप लोग जरूर देखते रहिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक देश का साहित्य वहां की जनता की चित्रवृत्ति का सचित्र प्रतिबिंब होता है, यह कथन किसका है? यानी कि देश का साहित्य वहाँ के जो लोग होते हैं उनकी चित्रवृत्ति का सचित्र प्रतिबिंब होता है। ये कहना किसका था? तो ये रामचंद्र शुक्ल जी का कहना था। बहुत बड़े प्रसिद्ध रचनाकार, आलोचक हुए हैं, आपको इनके बारे में जरूर पता होगा। अगला 74 नंबर क्वेश्चन, निम्नांकित में से निर्गुण भक्ति काव्य का कवि नहीं है। तो इनमें से कौन से निर्गुण भक्ति काव्य के कवि नहीं है? एक सगुण थे, एक निर्गुण थे। निर्गुण भक्ति काव्य के अंतर्गत कौन से आते हैं? चलिए बताइए जल्दी से। तो सही आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों D number option, Keshav Das ji निर्गुण रीतिवाद के अंतर्गत, निर्गुण के अंतर्गत आने वाले कवि थे, याद रखिएगा। अगला 75 नंबर क्वेश्चन है, जाति पाति पूछे नहीं कोई, हरि को भजे सो हरि का होई। ये किस कवि की पंक्तियां हैं? यानी कि जाति पात पूछे बिना जो हरि को पूजता है वही हरि का होता है। तो आपको बताना है सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। तो दोस्तों ये कबीर दास जी की पंक्तियां हैं, ये आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जो कबीर दास जी हुए ज्ञान आश्रयी शाखा के, निर्गुण शाखा के अंतर्गत आने वाले प्रमुख कवियों में से एक थे। हिंदी साहित्य के भक्ति काल के अंतर्गत आते हैं, भक्ति काल में, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। हिंदी साहित्य के इतिहास में स्वर्ण युग की उपाधि किस काल को दी गई है? स्वर्ण काल किस युग को, को कहा जाता है? तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सही आंसर है हमारा बी नंबर ऑप्शन, भक्ति काल को हम हिंदी साहित्य के स्वर्ण काल के रूप में जानते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये श्याम सुंदर दास जी ने स्वर्ण युग कहा है। 77 नंबर क्वेश्चन, रतन सेन और पद्मावती के प्रेम की कहानी का पर आधारित महाकाव्य कौन सा है? तो दोस्तों पद्मावती आ जाए, यानी कि पद्मावती पर आधारित जो काव्य है वो पद्मावत के नाम से कहा, कहा गया और मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा रचित था। इसके रचयिता मलिक मोहम्मद जायसी थे। सही ऑप्शन आपका ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए जल्दी से, 78 नंबर क्वेश्चन, ये भी आपका एक प्रकार से वाक्यांश के लिए एक शब्द है। गोधुली किसको कहा जाता है? गोधुली समय आपने जरूर सुना होगा। तो गोधुली समय जो होता है दोस्तों, ये शाम का ऐसा समय होता है जो कि संध्या और रात्रि के बीच का समय होता है। यानी कि इस समय ज़्यादातर आपने सुना होगा कि कहा जाता है इस समय कोई कार्य ना करें, गोधुली समय चल रहा है। तो पूजा पाठ के लिए जो काल होता है उसे हम गोधुली काल के नाम से जानते हैं। सही ऑप्शन आपका सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगोचर, 79 नंबर क्वेश्चन, अगोचर किसको कहा जाता है? अगोचर यानी कि ऐसा जिसको हम दिखाई ना दें, यानी कि जो आंखों से देखा ना जा सके उसे हम क्या कहते हैं? अगोचर कहते हैं। सही ऑप्शन आपका हो जाएगा दोस्तों बी नंबर ऑप्शन, जो आंखों से दिखाई ना दे, एकदम गोचर हो जाए, अगोचर हो जाए, गायब हो जाए। चलिए बढ़ते हैं सेवन एट्टी नंबर क्वेश्चन की ओर। जल्दी से समझते रहिए, आंसर करते रहिए। दी गई कहावत के प्रचलित रूप का चयन कीजिए। भजन करते समय कपास काटने लगे। और अगला आपका दिया गया इसमें कहाँ पर, ये देखिए, इसमें से आपको चूज करना है कि कौन सी प्रचलित पंक्ति दी गई, कहावत दी गई, चारों में से सही कौन सी है वो आपको बतानी है। तो चारों ऑप्शंस दिए गए, जल्दी से पढ़िए सही ऑप्शन क्या था। तो इसका आपका सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों सी नंबर ऑप्शन, आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास। यानी कि इन चारों में से जो सबसे सही प्रचलित पंक्ति दी गई है, बिल्कुल सही क्रम में दी गई, वो आपको चूज करनी है। 81 नंबर क्वेश्चन है, जल्दी से देखेगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही ज़्यादा इजी है, ऑप्शंस भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ए नंबर ऑप्शन ही क्योंकि सही दिया गया कि कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला 82 नंबर क्वेश्चन है, इसमें हम लोग बात करेंगे लोकोक्तियों की। देख लीजिए दोस्तों, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो आपके आए हैं, एक आपका वाक्यांश से आए हैं, दूसरे आपके आए हैं लोकोक्ति पंक्तियाँ मुहावरों से, इनसे। तो ये टॉपिक आपको बहुत अच्छे से पढ़ने। तीसरा आपका जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो साहित्य का है, वो हम पहले भी पढ़ा चुके हैं। आप हमारी नीचे दी गई प्लेलिस्ट पर क्लास के एंड में जरूर जाइए और इन सभी की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी, जिसका लिंक नीचे दिया गया है। SafaltaMantra नाम से आप लोग सर्च करके भी जुड़ सकते हैं। तो क्या दिया है, तेते पांव पसारिए जेती लंबी सोर, तो ये इसका अर्थ बताना है आपको। तो अर्थ हो जाएगा दोस्तों सामर्थ्य के भीतर का ही कार्य करना चाहिए, यानी कि कार्य हमेशा उतना ही करना चाहिए जितना आप कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं फैलाना चाहिए। अगला है नंगा क्या नहाएगा क्या निचोड़ेगा, इसका अर्थ क्या होगा। 83 नंबर क्वेश्चन है और अर्थ होता है निर्धन से आर्थिक मदद की आशा नहीं करनी चाहिए, यानी कि वो तो पहले से ही गरीब है, उससे हम किस प्रकार की मदद की आशा कर सकते हैं, आर्थिक मदद की आशा कर सकते हैं। बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला 84 नंबर क्वेश्चन, इसमें आपको मुहावरे चूज करने, देखिए जल्दी से। घी के चिराग जलाना, तो घी का चिराग जलाने का मतलब क्या होता है, खुशियां मनाना। जैसे राम मंदिर के निर्माण पर घी के दिए जलाए गए, तो यानी कि खुशियां मनाई गई। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 9 2 11 होना, तो ये तो बहुत ईजी है। 9 2 11 होने का मतलब होता है कि भाग जाना, सीधे सीधे पुलिस को देखकर चोर 9 2 11 हो गए, यानी कि भाग गए। सही ऑप्शन हो गया बी नंबर ऑप्शन। अगला दिया गया है शुद्ध वर्तनी नहीं है, वो आपको चूज करना है। एक गलत दिया गया, बाकी तीन की वर्तनी शुद्ध दी गई है, तो इसका आपका सही ऑप्शन दिया गया सी नंबर ऑप्शन, जिसकी वर्तनी गलत दी गई, गलत दी गई। पूर्ण इस प्रकार से लिखा जाता है, ये बिंदी नहीं लगती है, तो ये आपको याद रखना, गलत वर्तनी यही है। अगला क्वेश्चन है 87 नंबर, इनमें से किसमें शुद्ध वर्तनी दी गई है? तो तीन चारों एक जैसे ही दिए गए, लेकिन सबसे शुद्ध जो दिया गया वो आपको चूज करना है। और ए नंबर ऑप्शन वाग्मय इस प्रकार से लिखा जाता है, इंज्ञा लिखा हो गा के रूप में पढ़ा जाता है, यही सबसे सही रूप होता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। सुरपति का क्या अर्थ है? सुरपति किसको कहा जाता है, क्या अर्थ हो जाएगा? और इसका सही ऑप्शन जो होता है दोस्तों, इंद्र को सुरपति कहा जाता है, सी नंबर ऑप्शन। देवताओं के जो राजा हैं उनको इंद्र यानी कि सुरपति कहा जाता है। सुर यानी कि देवता, पति यानी कि उनके भी जो राजा हैं उन्हें इंद्र के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन, चतुरानन का अर्थ नहीं है। चतुरानन के तीन अर्थ दिए गए, जो एक अर्थ नहीं दिया गया है वो आपको बताना है। तो 89 का आपका सही ऑप्शन जो दिया गया दोस्तों, चतुरानंद के पर्याय के अंतर्गत नहीं आता है, वो आपका डी नंबर ऑप्शन है, चालाक इसके अंतर्गत नहीं आता है, याद रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, यथा स्थान में समास है। यथा आ गया है तो सीधे सीधे आपको कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं, जहां पर भी प्रति, अधि, आ, यथा इस प्रकार के शब्द मिल जाए वहां अव्यय भाव समास हो जाएगा, क्योंकि ये होता है अव्यय पद। अव्यय पद जहां पर आपको लगा हुआ मिल जाए वो आपका अव्यय भाव समास के अंतर्गत आ जाता है। अगला 91 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विदेशी शब्द नहीं है? तो इनमें से कौन सा विदेशी शब्द नहीं है बताइए जल्दी से। तो आपके सामने चारों ऑप्शंस दिए गए, एक आपका विदेशी नहीं है, तीन विदेशी हैं, तो अभिजात शब्द विदेशी नहीं, बाकी पुलिस, ऑपरेशन, डॉक्टर ये सभी आपके इंग्लिश भाषा के शब्द हैं और विदेशी शब्द के, विदेशज शब्द के अंतर्गत आते हैं, अभिजात इसमें नहीं आएगा। अगला क्वेश्चन, गणिका का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो दोस्तों गणिका किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है वेश्या को, इसका आपका वेश्या को बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा बिल्कुल। अगला क्वेश्चन 93 नंबर क्वेश्चन, भवितव्यता का पर्यायवाची बताना है। 93 नंबर क्वेश्चन, भवितव्यता किसको कहा जाता है? तो नियति को, यानी कि जो फॉर्चून, जो आपकी भाग्य होता, नियति होती है, उसके भवितव्यता के नाम से हम जानते हैं। अगला क्वेश्चन, अंतर्मुखी का विलोम क्या होगा? अंतर्मुखी, इसका विलोम क्या हो जाएगा? तो विलोम शब्द सीधे सीधे बहिर्मुखी, अंतर और बहिर्, बहिर् माने बाहर, अंतः माने अंदर, सही ऑप्शन आपका हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, उदात्त का विलोम क्या हो जाएगा? 95 नंबर क्वेश्चन, उदात्त का विलोम हो जाएगा दोस्तों अनुदात्त, इसका आपका सही ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन। सभी क्वेश्चंस उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गए होंगे कम से कम समय में। ये सिर्फ आपको पेपर दिखाया है, बाकी आपको कल क्लास मिलेगी जिसमें हम लोग आगे के क्वेश्चंस को कवर करेंगे। और अगर आप कोई अन्य टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं जो आपके बीएड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है तो आप लोग जरूर बताइएगा। बाकी क्लासेस के लिंक हम पहले ही पढ़ा चुके हैं, दिए गए नीचे, उनको जरूर देखिएगा। हिंदी वर्णमाला में क्षेत्रज्ञ स्रा क्या है, तो ये किस प्रकार के वर्ण के अंतर्गत आते हैं? व्यंजन तो आपने पढ़े होंगे, लेकिन उसके अंतर्गत किसके अंतर्गत आते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत, यानी कि सभी व्यंजन आपके किसी न किसी व्यंजन व्यंजनों के मेल से बने हुए हैं, इसलिए इनको संयुक्त व्यंजन कहते हैं। अंतस्थ व्यंजन या, रा, ला और वा इनको कहा जाता है। स्पर्श व्यंजन सभी पांच वर्ग हैं, यानी कि इनकी कुल संख्या 25 होती है। का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग, ये पांच वर्ग स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, याद रखिएगा। स्वर 11 होते हैं, आप लोगों को पता होगा। अगला 97 नंबर क्वेश्चन क्या दिया गया है, देखिए जल्दी से। चरण या पाद किसके अनिवार्य संघटक तत्व हैं? चरण या पाद के किसके संघटक तत्व होते हैं? तो दोस्तों 97 नंबर क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन है, चरण या पाद या पद भी इसको कहते हैं, ये आपके छंद के अंतर्गत आते हैं जो हमने आपको बताए थे। जो एक पंक्ति का आधा हिस्सा होता है उसे चरण या पद कहा जाता है। अगला आपको वर्तनी बतानी है, 98 नंबर क्वेश्चन है, अंतर्विरोध किस प्रकार से लिखा जाएगा ये आप लोगों को बताना है। तो अंतर्विरोध ने पहले ही बोल दिया था, बी नंबर ऑप्शन सबसे सही ढंग से लिखा हुआ है। 99 नंबर क्वेश्चन, और इसमें आपको बताना प्रतिनिधाय किस प्रकार से लिखा जाएगा, तो प्रतिनिधायन इसका सही रूप है ए नंबर ऑप्शन इस रूप में लिखा जाता है। अब आज का अंतिम क्वेश्चन है 100 नंबर क्वेश्चन। अगर आप लोग इसकी प्रैक्टिस करना चाहते हैं एक बार फिर से तो लिंक नीचे दिया गया, वहां पर जाकर के आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और अं-, अंतिम क्वेश्चन दिया गया प्रागैतिहासिक किस प्रकार से लिखा जाता है, तो सही ऑप्शन आपका हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, प्रागैतिहासिक इस प्रकार से लिखा जाता, प्राग प्लस ऐतिहासिक ऐतिहासिक, तो इसका आपका का में हलंत होती है, इसका संधि विच्छेद हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आज के सभी 50 क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। हिंदी की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं कल सुबह की क्लास में, तब तक के लिए thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।